दिल्ली के पूर्व deputy chief minister manish sisodia इस वक्त जेल में बंद हैं, लेकिन फिर भी दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal ये कह रहे हैं कि Proud of you Manish. तो आखिर क्या manish sisodia ने ऐसा किया है जिसकी वजह से arvind kejriwal को उन पर गर्व हो रहा है? आपको इसी वीडियो में बताएंगे। आप देख रहे हैं दिल्ली तक, मैं हूं आपके साथ अनुराधा धवन। दरअसल manish sisodia की कोर्ट में पेशी थी। राउज एवेन्यू कोर्ट में आबकारी नीति घोटाले मामले में manish sisodia, जैसा कि आप जानते हैं कि आरोपी हैं। सीबीआई और ईडी दोनों ने ही manish sisodia के खिलाफ मामला दर्ज किया है और दोनों ही एजेंसियां उन्हें गिरफ्तार कर चुकी हैं और दोनों ही एजेंसियों के खिलाफ जो है manish sisodia ने बेल के लिए भी अप्लाई किया गया है। लेकिन यहाँ बात राउज एवेन्यू कोर्ट की हो रही है। दरअसल राउज एवेन्यू कोर्ट में manish sisodia की ओर से एक अर्जी दाखिल की गई थी और उस अर्जी में manish sisodia ने ये कहा था कि जो उनके विधायक निधि फंड्स हैं उनको रिलीज करने की उन्हें परमिशन दी जाए ताकि वो डेवलपमेंट के काम करा सकें उस पैसे से। जिसके बाद राउज एवेन्यू कोर्ट ने manish sisodia की इस अर्जी को सुनते हुए उनके पक्ष में फैसला दिया और इस फैसले के आने के बाद दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal ने manish sisodia को लेकर एक ट्वीट लिखा जिसमें उन्होंने कहा कि Proud of you Manish. तो क्या arvind kejriwal ने उस ट्वीट में लिखा था वो आपको दिखाते हैं। arvind kejriwal ने ट्वीट करते हुए लिखा, हम सबको manish sisodia पर गर्व है। जेल में रहते हुए भी उन्हें दिल्ली और अपनी विधानसभा के लोगों की चिंता है। आज उन्होंने कोर्ट से अनुमति मांगी कि क्या वो अपने क्षेत्र के लोगों के विकास के लिए अपने एमएलए फंड से काम सैंक्शन कर सकते हैं। कोर्ट ने उन्हें अनुमति दे दी। Proud of you Manish. तो आपको बता दें कि manish sisodia पटपड़गंज कॉन्स्टिट्यूएंसी से विधायक हैं और उन्होंने कोर्ट में अर्जी लगाई थी कि उन्हें अपने एमएलए फंड से पैसे निकालने की अनुमति दी जाए ताकि वो अपने क्षेत्र में डेवलपमेंट के काम कर सके, काम सैंक्शन कर सके। और इस बात पर कोर्ट ने भी उनकी मांग को मान लिया है और उनके पक्ष में ये फैसला दिया कि आप अपने फंड का इस्तेमाल कर सकते हैं अपने क्षेत्र में डेवलपमेंट के लिए जो आप काम करने की बात कह रहे हैं। आपको बता दें कि दिल्ली में आबकारी नीति घोटाले मामले में manish sisodia को फरवरी में सीबीआई ने अरेस्ट किया था और तब से लेकर अब तक manish sisodia को एक बार भी बेल नहीं मिली है, कोई राहत कोर्ट से नहीं मिली है। उन्होंने सीबीआई और ईडी के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में जमानत याचिका लगाई है, लेकिन इस बीच सीबीआई के मामले में राउज एवेन्यू कोर्ट में सुनवाई हुई, लेकिन अब अगली सुनवाई जो है वो 20 सितंबर को होने जा रही है। दिल्ली से जुड़ी तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए दिल्ली तक।